शिव तांडव स्तोत्रम Hindu मिथोलॉजी का एक बहुत ही पावरफुल और मनमोहक भजन है। यह भगवान शिव के कॉस्मिक डांस का एक वाइब्रेंट डिस्क्रिप्शन है। यह नृत्य केवल एक फिजिकल एक्ट नहीं है, यह यूनिवर्स में क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन के रिदम को रिप्रेजेंट करता है। यह स्तोत्रम शिव जी के ऑ इंस्पायरिंग नेचर को ब्यूटीफुली कैप्चर करता है। इस भजन को लिखा था Ravana ने, जो लंका का राक्षस राजा था। शिव जी का एनिमी होने के बावजूद Ravana उनका बहुत बड़ा भक्त था। उसने यह स्तोत्रम शिव जी की Power की प्रशंसा में लिखा था। यह स्तोत्रम संस्कृत में लिखा गया है और अपनी कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज और इमेजरी के लिए जाना जाता है। शिव तांडव स्तोत्र में 16 वर्सेस हैं। हर एक वर्स शिव जी के डांस और अपीयरेंस के एक अलग एस्पेक्ट को डिस्क्राइब करता है। जैसे एक वर्स में बताया गया है कि कैसे गंगा जी शिव जी के जटाओं से बहती हैं। दूसरा वर्स उनके सिर पर सुशोभित चंद्रमा के बारे में बताता है। इन वर्सेस में शिव जी से जुड़े हुए कई सारे सिंबल्स का भी जिक्र मिलता है, जैसे उनके गले में लिपटा हुआ सांप, उनके हाथ में त्रिशूल और उनके द्वारा बजाया जाने वाला डमरू, ड्रम। इन वर्सेस का रिदम उतना ही डायनामिक है जितना कि वह डांस जिसको यह पोर्ट्रे करते हैं। शब्दों को बहुत केयरफुली चुना गया है। वे मूवमेंट और एनर्जी का फीलिंग पैदा करते हैं। यह स्तोत्रम शिव जी के डांस की एक विविड पिक्चर क्रिएट करता है। यह टेरिफाइंग और मेस्मराइजिंग दोनों ही है। शिव जी का नृत्य, जिसे तांडव कहा जाता है, केवल एक परफॉर्मेंस नहीं है। यह क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन के साइकिल का एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। यह यूनिवर्स में एनर्जी के कांस्टेंट फ्लो को दर्शाता है। शिव जी का नृत्य हमें याद दिलाता है कि सब कुछ फ्लक्स में है, यानी सब कुछ बदल रहा है। Nothing is permanent. इस डांस के हर एलिमेंट का एक डीप फिलोसॉफिकल मीनिंग है। शिव जी को घेरे हुए अग्नि का रिंग क्रिएशन और डिस्ट्रक्शन के कंटिन्यूअस साइकिल को रिप्रेजेंट करता है। उनके जटाएं नेचर की अनटेम्ड फोर्सेस का सिंबल है। उनके गले में लिपटा हुआ सांप लाइफ और डेथ के साइकिल को रिप्रेजेंट करता है। शिव तांडव स्तोत्रम का हिंदुइज्म में बहुत ही ज्यादा स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस है। ऐसा माना जाता है कि इसे डिवोशन से पढ़ने से अनगिनत लाभ मिलते हैं। कहा जाता है कि यह मन और आत्मा को प्यूरिफाई करता है। यह भक्तों को भगवान शिव की डिवाइन एनर्जी से कनेक्ट होने में मदद करता है। यह स्तोत्रम हमें मटीरियल वर्ल्ड के ट्रांसिएंट नेचर को समझने में मदद करता है।
यह हमें याद दिलाता है कि सच्ची शांति डिवाइन के साथ कनेक्ट होने में है। इस भजन की पावरफुल इमेजरी और रिदम एक मेडिटेटिव एक्सपीरियंस क्रिएट करते हैं। यह भक्तों को मंडेन से ऊपर उठने और स्पिरिचुअल ब्लिस का अनुभव करने की अनुमति देता है। शिव तांडव स्तोत्रम का Hindu रिचुअल्स और बिलीफ्स पर बहुत ही गहरा इंपैक्ट है। यह महत्वपूर्ण फेस्टिवल्स और सेरेमोनीज के दौरान चांट किया जाता है। इस स्तोत्रम के साथ अक्सर क्लासिकल इंडियन डांस फॉर्म्स जैसे कि भरतनाट्यम भी परफॉर्म किया जाता है। इस भजन की पॉपुलैरिटी रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट से परे है। इसने आर्ट, लिटरेचर और म्यूजिक के अनगिनत कामों को इंस्पायर किया है। यह स्तोत्रम आज भी दिलों और दिमाग को अपनी ओर आकर्षित करता है। यह हमें Hindu मिथोलॉजी की Power और ब्यूटी की याद दिलाता है। शिव तांडव स्तोत्रम सिर्फ एक भजन से बढ़कर है। यह Hindu फिलॉसफी और स्पिरिचुअलिटी का एक पावरफुल एक्सप्रेशन है। यह भगवान शिव के ऑ इंस्पायरिंग नेचर को इनकैप्सुलेट करता है। यह हमें यूनिवर्स के साइक्लिकल नेचर की याद दिलाता है। यह स्तोत्रम आज भी लाखों लोगों के साथ रेजोनेट करता है। यह उस डिवाइन डांस की याद दिलाता है जो हमारे एग्जिस्टेंस को गवर्न करता है। यह हमें Hindu मिथोलॉजी के भीतर एम्बेडेड प्रोफाउंड विजडम की एक ग्लिम्प्स प्रदान करता है।